आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। हमको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो ईरान ने इजराइल को दी बड़ी चेतावनी। संयुक्त राष्ट्र में ईरान के राजदूत अमीर सईद इरावानी ने चेतावनी दी है कि उनका देश उसके खिलाफ इजराइल के किसी भी खतरे या गैरकानूनी कृत्य का निर्णायक जवाब देगा। जी हाँ, इरावानी ने शुक्रवार को संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस और यूएनएससी के अध्यक्ष फेरिट होक्सा को लिखी एक चिट्ठी में इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद के प्रमुख डेविड बार्निया के हालिया बयानों पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। बार्निया ने हाल ही में ईरान पर कुछ बेहद गंभीर आरोप लगाए थे और कहा था कि अगर इजराइल के किसी भी शख्स को नुकसान पहुंचा तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ईरान ने 20 से ज़्यादा हमलों का निर्देश दिया था। बार्निया ने कहा था, पिछले साल इजराइल के खिलाफ ईरान की तरफ से 20 से अधिक हमलों का निर्देश दिया गया था। अगर ऐसे हमलों में किसी भी इजराइली या सऊदी को नुकसान होगा तो ईरानियों के खिलाफ सैन्य कार्रवाई की जाएगी। ईरानी ने बार्निया के दावों की निंदा करते हुए इसे निराधार बताया और कहा कि ये भड़काऊ बयान अंतर्राष्ट्रीय कानूनी और संयुक्त राष्ट्र चार्टर का घोर उल्लंघन है। उन्होंने कहा कि ईरान उसके खिलाफ इजराइल के किसी भी खतरे और अवैध कृत्य का निर्णायक जवाब देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कानून और संयुक्त राष्ट्र चार्टर के आधार पर तैयार है। ईरान पर लगाए गए परमाणु प्रतिबंध बरकरार रहेंगे। जी हाँ, इरावानी ने दोहराया कि ईरान अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा और हितों की रक्षा और अपने लोगों की रक्षा के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगा। ईरानी दूत ने यूएनएससी से इजराइल के शत्रुतापूर्ण बयानबाजी और विनाशकारी गतिविधियों की निंदा करने का भी आह्वान किया है। इस बीच ब्रिटेन, फ्रांस और जर्मनी ने कहा है कि परमाणु कार्यक्रम और बैलिस्टिक मिसाइल बनाने को लेकर ईरान पर लगाए गए प्रतिबंध बरकरार रहेंगे। ईरान और पश्चिमी देशों के बीच हुए परमाणु समझौते, जो कि अब खत्म हो चुका है, के तहत लागू की गई ये पाबंदियां टाइम टेबल के मुताबिक अक्टूबर में खत्म होनी थी। पाकिस्तान की एयरलाइंस कंपनियां हुई दिवालिया, कई विमानों का संचालन ठप, ईंधन खरीदने के पड़े लाले। जी हाँ, आर्थिक बदहाली के हालात से जूझ रहे पाकिस्तान की सरकारी एयरलाइंस कंपनियां दिवालिया होने के कगार पर पहुंच गई है। जी हां, इन एयरलाइंस कंपनियों ने पाकिस्तान ईंधन खरीदने तक के पैसों की कमी हो रही है। सरकारी एयरलाइंस ने शुक्रवार को स्वीकार किया है कि बेड़े को कुछ दिनों के भीतर छड़ा खड़ा किया जा सकता है, क्योंकि उसे बिल और वेतन का भुगतान करने के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। सरकार स्वामित्व वाली पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस यानी पीआईए के प्रवक्ता अब्दुल्ला हफीज ने यहां की कंपनी राजकोष से तत्काल वित्तीय मदद मांग रही थी, लेकिन फिलहाल धन मुहैया नहीं कराया गया। दशकों के कूपबंध और अस्थिरता से पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था को डगमगा दिया है और इस साल इस्लामाबाद को डिफॉल्ट से बचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के साथ एक समझौते के लिए मजबूर होना पड़ा। हफीज ने कहा कि गुरुवार को तीन उड़ानें रोक दी गई और वेतन का भुगतान भी देर से किया गया। उन्होंने कहा, इकतीस के बेड़े में से 25 विमान अभी भी उड़ान भर रहे हैं, अन्य को निर्धारित या अनिर्धारित रखरखाव के लिए रोक दिया गया है। एक रिपोर्ट के अनुसार एयरलाइंस ढहने की कगार पर है और अगर आपातकालीन धन उपलब्ध नहीं कराया गया तो कुछ ही दिनों में उड़ान संचालन निलंबित किया जा सकता है। ब्लूमबर्ग ने बताया कि पीआईए पर सात सौ तिरालीस अरब रुपए लगभग यानी 2.5 अरब डॉलर की देनदारियां थी, जो उसकी कुल संपत्ति से पाँच गुना अधिक है। पीआईए 1955 में अस्तित्व में आया जब सरकार ने घाटे में चल रहे एक वाणिज्यिक एयरलाइंस का राष्ट्रीयकरण किया और 1990 के दशक तक तेजी से विकास किया। बाजार के उदारीकरण और कई निजी और सार्वजनिक स्वामित्व वाली एयरलाइनों के लॉन्च ने पीआईए पर भारी दबाव डाला, जिसके परिणामस्वरूप वर्षों तक घाटे में रहना पड़ा। एयरलाइंस की प्रतिष्ठा को हमलों, अपहरण और दुर्घटनाओं की एक श्रृंखला से भी नुकसान हुआ है, जिसमें मई 2020 में कराची में एक एयरबस की दुर्घटना भी शामिल है, जिसमें सत्तानवे यात्रियों और चालक दल की मौत हो गई थी। सरकार की एयरलाइंस को बेचने की योजना है, लेकिन अभी तक उसने विशेष समितियों द्वारा निजीकरण के लिए रखे गए कम से कम दो प्रस्ताव पर कार्रवाई नहीं की गई है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएगी आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क, मेरे साथ या निरीक्षण अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।